हमें अपने सैनिकों के शावरिय पर उनकी बहदूरी पर पूरा भरोसा है मुझे पुरा भरोसा है कि देज भक्ति के रंग में रंगे लोग सही जानकारिया भी हमारी एजन्सियों तक पहुँचाएंगे ताकि आतन को कुछलने में हमारी लड़ाई और तेज हो सके मैं आतकी संगढ़नों को और उनके सरपरस्टों को कहना चाहता हूं कि वे बहुत बड़ी गल्ती कर चुके हैं बहुत बड़ी कीमत उनको चुकानी पड़ेगी मैं देश को भरोसा देता हूं कि हमले के पीछे जो ताकते हैं इस हमले के पी जो भी गुनेगार है उन्हें उनके किये की सजा अवश्य मिलेगी जो हमारी आलोचना कर रहे हैं उनकी भावनाओं का भी मैं आदर करता हूं उनकी भावनाओं को मैं भी समझ पाता हूं और आलोचना करने का उनका पुरा अधिकार भी है लेकिन मेरा सभी साथियों से अनरोध है कि ये वक्त बहुती संवेदंसिल और भावगपल है पक्षमें या भी पक्षमें हम सब राजनीतिक छिंटा कसी से दूर रहें इस हमले का देश एक जुट होकर के मुकाबला कर रहा है देश एक साथ है देश का एक ही स्वर है और यही विश्व में सुनाई देना चाहिए तेहों कि लड़ाई हम जीतने के लिए लड़ रहे हैं पूरे विश्व में अलग थलग पड़ चुका हमारा पडोसी देश अगर यह समझता है कि जिस तरह के कृत्य वो कर रहा है जिस तरह की साजी से रच रहा है उससे भारत में अस्थिर्ता पैदा करने में सपल हो जाएगा तो वो ख्वाब हमेशा हमेशा के लिए छोड़ दे वो कभी यह नहीं कर पाएगा और नहां कभी यह होने वाला है इस समय बड़ी आर्थिक बिहाली के दौर से गुजर रहे हमारे पडोसी बेश को यह भी लगता है वो ऐसी तबाही मचा कर भारत को बढ़ाल कर सकता है उसके यह मन्सुबे भी कभी पूरे होने वाले नहीं है वक्त ने सिद्ध कर दिया है कि जिस राश्ते पर वो चले हैं वो तबाही देखते चले हैं और हमने जो रास्ता अकत्यार किया है वो तरक्की करता चला जा रहा है एक सो तीस करोड हिंदुस्तानी ऐसी हर साजी ऐसे हर हमले का मुह तोड जवाब देगा कई बड़ो देशों ने बहुती सक्त शब्दों में इस आतं की हमले की निंदा की है और भारत के साथ खड़े होने की भारत को समर्थन की भावना जताई है मैं उन सभी देशों का आभारी हूँ और सभी से आवान करता हूँ कि आतंगबाद के खिलाब सभी मानोताबादी शक्तियों को एक हो करके लड़ना ही होगा मानोताबादी शक्तियों ने एक हो करके आतंगबाद को परास्त करना ही होगा आतंग से लड़ने के लिए जब सभी देश एक मात एक स्वर एक दिशा से चलेंगे तो आतंग बात कुछ पल से जादा नहीं टिक सकता है साथ क्यों पुलवामा हमले के बाद अभी मनस्सिती और माहोर दुख के साथ आकरोच से भरा हुआ है ऐसे हमलों का देश जटकन बुकावला करेगा या देश रुकने वाला नहीं है हमारे वीर शहीदों ने अपने प्राण के आहूती दी है और देश के लिए मर मिटने वाला हर शहीद दो सपनों के लिए जिन्दगी लगाता है पहला देश की सुरक्षा दूसरा देश की समर्द्दी मैं सभी भीर शहीदों को उनकी आत्मा को नमन करते हुए उनके आशिर्वार लेते हुए मैं फिर एक बार विश्वाद जताता हूँ कि जिन सब्दो सपनों को लेकर के उन्होंने जीवन को आहूद किया है उन सपनों को पूरा करने के लिए हम जीवन का पल पल खपा देंगे समर्द्द्दी के रास्त को भी हम और अधिक गती दे करके विकास के रास्ते को और अधिक ताकत दे करके हमारे इन वीर शहीदों के आत्मा को नमन करते हुए आगे बढ़ेंगे और उसी सिल्खेले में मैं बंदे भारत एक्सप्रेस के कंसेप्ट और डिजाइन से लेकर इसको जमीन पर उतारने वाले हर इंजीनियर हर कामगार का आभार व्यक्त करता हूँ चेन्ने में बनी ये ट्रेन दिल्ली से कांसी के बीच पहला सफर करने वाली है प्रदाने नरेंद्र मोधी प्रतीकारद हिंट कोड़ता है द्रा योधर बलिधाना व्यर्था आगोदिक्के बिडोदिल्ला अवर कनसिगलन्ना इडरिस तीवी दिवाली यद्धिरुवा नम्म नरे राष्ट्रा इन्नू तन काना मगे तोंदरे कोड़ता हिदे अन्नुवा मात गलन्ना हेलता हिद्रू झाल